नमस्ते, आप देख रहे हैं नवभारत टाइम्स ऑनलाइन और मैं हूं आपके साथ हिमांशु तिवारी। उत्तर प्रदेश में कोरोना की दूसरी लहर के साथ वो भयानक दौर सभी को याद है। कोरोना गाइडलाइंस जारी हुई, कोरोना को देखते हुए जुर्माने का प्रावधान किया गया। साफ कहा गया कि जो लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यह भी कहा गया जो लोग मास्क नहीं लगाएंगे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। पुलिस ने कई मामलों में लाठी भी चलाई, ठेले भी पलटाए और ऐसे कई ढेरों मामले सामने आए हैं। लेकिन सवाल तब उठ जाता है जब उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री कोरोना गाइडलाइंस का पालन नहीं कर रहे हैं। सवाल यह उठ रहा है कि उन पर जुर्माना क्यों नहीं लगाया जाता है। मामला उत्तर प्रदेश के ललितपुर का है। क्या हुआ है, आइए इस पूरी रिपोर्ट में देखते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार के श्रम एवं सेवायोजन राज्य मंत्री Manohar Lal Panth का एक वीडियो वायरल हो रहा है। एक बारात में वो फिल्मी गाने पर डांस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ललितपुर सदर विधायक राम रतन कुशवाहा के करीबी और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के बेटे की शादी 1 जुलाई को ललितपुर शहर के इलाइट क्षेत्र स्थित लवकुश पैलेस में थी। राज्य में बारात निकली और इसमें प्रदेश के श्रम एवं सेवायोजन राज्य मंत्री Manohar Lal Panth शामिल हुए। डीजे पर गाना बज रहा था तो मंत्री जी भी खुद को रोक नहीं पाए और डांस करने लगे। सवाल यह नहीं है कि वो डांस करने लगे, सवाल यह है कि कोरोना महामारी के बीच गाइडलाइंस का जमकर उल्लंघन हुआ। बारात में शामिल लोग ना मास्क पहने हुए थे, ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का ही ख्याल रखा जा रहा था।